नमस्कार व्यूअर्स, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। केजरीवाल की फोटो आपने सबने देख ली होगी, कल से खूब वायरल हुआ। सुनीता केजरीवाल नीचे से मैसेज दे रही थी बैठ करके, ऊपर में थे arvind kejriwal किसके बगल में? तो भैया शहीद आजम भगत सिंह जी के बगल में और ये संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर जी के बगल में। तब यहाँ पर हद हो गई जब इसके बाद sanjay singh का बयान सामने आया है और आपको बता दें इस पर घोर आपत्ति जताई है। इस वक्त की ब्रेकिंग News आप देख रहे हैं, शहीद आजम स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह के पोते यदविंदर सिंह ने इस पर घोर आपत्ति जताई है और कहा कि भविष्य में aam aadmi party ऐसी हरकतें करने से बचें, ये बेहतर होगा। मुझे दुनिया भर से कॉल्स एंड मैसेजेस आ रहे हैं, प्रतिक्रियाएं आ रही हैं कि कैसे शराब घोटाले में बंद arvind kejriwal की फोटो जेल के अंदर की लगी हुई मेरे दादाजी यानी कि शहीद आजम भगत सिंह के बगल में है और यहां पर संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर के बगल में है। देखिए दर्शकों, इससे दलितों में गुस्सा है, आक्रोश है, दलित समाज इससे नाराज हैं और कह रहे हैं कि ये हद हो गई है, भीमराव अंबेडकर जी के बगल में के arvind kejriwal की फोटो लगना और भगत सिंह के बगल में।
arvind kejriwal जी ने अपनी फोटो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के साथ लगाई है और एक तरफ भगत सिंह जी हैं और ये लगाने वाले जो लगाने वाली हैं उनकी धर्मपत्नी सुनीता जी हैं। मैं समझता हूं इस फोटो को आप देख लें, ये सरासर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का अपमान है।
मैं ये ऐलान करता हूं, दिल्ली सरकार के हर ऑफिस के अंदर बाबा साहब अंबेडकर और शहीद आजम भगत सिंह की तस्वीरें लगाई। अब हम नेताओं की तस्वीर नहीं लगाएंगे, अब मुख्यमंत्री की तस्वीर नहीं लगानी, अब हमें तस्वीरें लगानी है इन दो महानुभावों की।
झूठ झूठ। अब आप सोचें, देखिए एक बार तो हमको ये बात ना इतनी बड़ी-बड़ी आरोप उनके ऊपर है कि हमको लगता है, लेकिन ये बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का और भगत सिंह जी का ये बहुत बड़ा अपमान है। ये कभी भी उनके साथ देश का कोई भी व्यक्ति उनके साथ अपनी फोटो नहीं लगाता है। उनकी फोटो लगाएगा तो ऊपर लगाएगा, अपनी अलग लगाएंगे। arvind kejriwal को चाहे वो जहां भी हो या उनके परिवार को, क्योंकि अब वो परिवारवाद के रास्ते पे हैं, या तो तुरंत दिल्ली की जनता से माफी मांगे, उस फोटो को हटाएं, नहीं तो ये समाज उनको इसके लिए बड़ा बड़ी सजा देगा, ऐसा मेरा विश्वास।
अब यहाँ पर भगत सिंह के पोते ने, यदविंदर संधू ने सख्त आपत्ति जताई है और कहा किसी भी लिहाज से दिल्ली के मुख्यमंत्री की तुलना करना भगत सिंह जी से गलत है, इस पर मैं घोर आपत्ति दर्ज कराता हूं। उन्होंने यह भी कहा, सुनीता केजरीवाल का एक वीडियो सामने आया है जिसमें दीवार पर भगत सिंह और बाबा साहब अंबेडकर के साथ arvind kejriwal की तस्वीर लगाई गई थी। मुझे देखने पर बहुत बुरा लगा। देखिए, ये आपत्ति जता रहे हैं, इनको दुख हुआ है। जाहिर सी बात है, भगत सिंह को तो सलाम है और देश का, हिंदुस्तान का हर एक बच्चा जानता है कि कौन थे भगत सिंह, किस तरीके से उन्होंने अपनी प्राणों की आहुति दे दी पूरे देश को बचाने के लिए। और दर्शकों, आपको बता दूं, aam aadmi party का यह चरित्र पहली बार सामने नहीं आया है, हमेशा से सिसोदिया की तुलना भगत सिंह से होती रही है। एक मैं आपको और बार बता दूं, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आई है, चुनाव आयोग ने ले लिया एक्शन Atishi Marlena के खिलाफ। आतिशी वही मंत्री इनकी आपकी जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और कहा था कि कल 10 बजे खुलासा करूंगी, BJP मुझे खरीदना चाहती है। BJP के सूत्रों ने मुझे बता रहे हैं, मेरे सूत्र मुझे बता रहे हैं कि आने वाले एक महीने के अंदर चार आप नेताओं की गिरफ्तारी होगी और मुझे ये धमकी मिली है कि या तो आप अपना राजनीतिक करियर बचा लें या तो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाए। दर्शकों, आपको बता दूं, पार्टी की छवि आप बिना तथ्यों के धूमिल नहीं कर सकते हैं, चाहे वो BJP हो, कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी हो, aam aadmi party हो। aam aadmi party जब से शराब घोटाले में फंसी है, लगातार झूठ पे झूठ फैलाया जा रहा है और यही वजह है कि Atishi Marlena की इस झूठ पर चुनाव आयोग ने उनको लीगल नोटिस भेज दिया है। बड़ी खबर इस वक्त की, सोमवार तक आतिशी को जवाब देना होगा कि कहां से कहां धमकी मिली, कहां से अपने सूत्र बता रहे हैं, आपने इतना बड़ा इल्जाम BJP पर क्यों लगाया, चुनाव के वक्त आप ऐसे इल्जाम नहीं लगा सकते हैं। और देखिए यहां पर 12 बजे तक सोमवार को जवाब देना होगा। आज शुक्रवार का दिन है, शनिवार और रविवार को छोड़कर सोमवार को Atishi Marlena को 12 बजे जवाब देना है। चुनाव आयोग ने कहा कि नोटिस के प्रत्येक पैरा का लिखित में जवाब दिया जाए, आपको लिखित में जवाब देना होगा। आपको बता दें, थर्ड अप्रैल को BJP ने भी इस पर Atishi Marlena को नोटिस भिजवाया था, जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था थर्ड अप्रैल को, यानी कि परसों के दिन में। और आतिशी से पूछा गया कि किसकी तरफ से ऑफर मिला है, क्या खुलासा आपने किया है। BJP ने कहा था यदि सच सामने नहीं आया जाता तो कानूनी प्रक्रिया को अपनाया जाए। तो देखिए, इलेक्शन कमीशन भी BJP पहुंची थी और इसी के मद्देनजर उन्होंने, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, ईसीआई ने Atishi Marlena को लीगल नोटिस भेज दिया है। Atishi Marlena ने अपने सवाल में यह भी कहा था कि अगले दो महीने में चार आप नेताओं की गिरफ्तारी होने वाली है और उन्होंने ये भी अंदेशा जताया था कि Saurabh Bhardwaj को गिरफ्तार किया जा सकता है या फिर दुर्गेश पाठक या raghav chadha भी अरेस्ट होंगे। तो Atishi Marlena ये कही थी कि BJP में जाओ यानी जेल चले जाओ, BJP जाओ चाहे जेल चले जाओ। और Atishi Marlena ने बड़ी एकदम निष्पक्षता से इस बात का जवाब दिया कि हाँ मुझे ऑफर मिला है। तो Atishi Marlena को देखिए दर्शकों को प्रूफ करना होगा। इसके साथ मैं आपको बता दूं, BJP ऑलरेडी BJP की मीडिया विभाग भी आतिशी को मानहानि का नोटिस भेज चुकी है। Atishi Marlena फंस गई हैं। और मैं आपको बता दूं, मनोज तिवारी और दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष BJP के वीरेंद्र सचदेवा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जहां कहा यह शर्मनाक है कि arvind kejriwal की फोटो शहीद आजम भगत सिंह के बगल में लगी है। वो arvind kejriwal जो शराब घोटाले में अभी भी यहां पर कोर्ट के अंदर हैं और जेल के अंदर हैं। यही वजह है कि बार बार aam aadmi party का चरित्र सामने आ जाता है और इस पर घोर आपत्ति यहां पर BJP की तरफ से ही नहीं, शहीद आजम भगत सिंह के पोते के द्वारा भी जताई गई है। आपको मैं एक और बार बता दूं, भगत सिंह के जो नेफ्यू हैं जिनका नाम है यहां प्रोफेसर जगमोहन सिंह, उन्होंने भी इस बारे में अपनी कड़ी आपत्ति जताई है। देखने वाली बात इसमें यह हो जाएगी कि भगत सिंह की तुलना arvind kejriwal से हो रही है, सोचिए, और ये केवल aam aadmi party कर रही है। पूरे देश में इससे आक्रोश है। भगत सिंह कहां और arvind kejriwal कहां। arvind kejriwal अगर एक अच्छे लीडर होते हैं तो ऐसे अपनी तुलना भगत सिंह से नहीं करते। भगत सिंह से, और देखिए sanjay singh पे मैं आऊंगी, इनके जो नेता है जो अभी भी जेल से बाहर छूटे हैं और कहा कि जेल के ताले टूटेंगे, kejriwal जेल से बाहर निकलेंगे, ऐसे नारे लगाएं, खूब आपत्ति जताई BJP पर। sanjay singh ने देखिए क्या दलील दी है, आपको सुनकर जरूर हंसी आएगी और गुस्सा भी आ सकता है। शहीद आजम भगत सिंह की फोटो लगाने पर sanjay singh ने कहा जो क्या दिक्कत है, BJP वाले भी प्रचार प्रसार में लगाते हैं, महापुरुषों की फोटो लगाते हैं, हमने अपनी तुलना थोड़ी की है, हमने बस बगल में फोटो लगा दी है और बगल में फोटो तो कोई भी लगा सकता है। ये sanjay singh की मैं आपको बता रही हूं, ये प्रतिक्रिया सामने आई है जब उनसे मीडिया ने पूछा कि ये क्या चल रहा है aam aadmi party में।
तो आप कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता हो या देश का कोई भी नेता हो, मैं अपनी फोटो क्या देश के महापुरुषों के साथ नहीं लगा सकता? क्या देश बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के साथ, शहीद आजम भगत सिंह जी के साथ आप लोगों की फोटोएं नहीं होती हैं? लोग तो जाके शहीद आजम भगत सिंह की जहां तस्वीर देख लेते हैं वहां सेल्फी लेते हैं, उनके स्टैचू पे जाके सेल्फी लेते हैं, उनके साथ फोटो डालते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ फोटो डालते हैं, बाबा साहेब के साथ फोटो डालते हैं। यहां तक कि अपने चुनाव प्रचार में भी नेता लोग फोटो डालते हैं महापुरुषों के साथ, क्रांतिकारियों के साथ। इसमें मुद्दा क्या है, सवाल क्या है, मुझे बताइए ना। arvind kejriwal हमारी पार्टी के मुखिया हैं, और उनकी तस्वीर अगर शहीद आजम भगत सिंह जी के साथ है या बाबा साहब जी के साथ है तो ये अधिकार हर एक नागरिक को है कि वो महापुरुषों के साथ अपनी तस्वीर लगा सकता है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हम हम उनके पदचिन्हों पर चलने का प्रयास कर रहे हैं। इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम अपने आप को दावा कर रहे हैं, अपने आप से हम अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहे हैं। नहीं, हम उनके, वो, वो हमारे लिए अनुकरणीय है, प्रार्थनीय है। हम उनके पद चिन्हों पे चलने का प्रयास कर रहे हैं।
शहीद आजम के बगल में फोटो लगवाने का क्या मतलब है? तो ये तमाम बातें मैंने आपको डिटेल में बताई है। अब मैं चाहूंगी आपकी प्रतिक्रिया। आपने देख ही लिया होगा किस तरीके से उन्होंने घोर आपत्ति उनके पोते यजविंदर संधू ने जताई है। देखने वाली बात होगी ईसीआई के लीगल नोटिस के बाद aam aadmi party का रुख क्या होता है, Atishi Marlena क्या प्रूफ कर पाती है। बने रहिए, जो भी आपकी राय हो जरूर रखें। शुक्रिया।